हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। स्वागत है आपका आपके YouTube channel TargetwithRamakant. Dear students, हम लोगों ने जो चैप्टर स्टार्ट किया हुआ Electrochemistry स्टार्ट किया हुआ, ओके। और Electrochemistry में हम लोगों ने जो स्टार्ट किया हुआ excellent trick to solve the numerical of electrochemistry, okay. इसमें स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है न्यूमेरिकल्स और यूनिट से रिलेटेड। यह जो वीडियो है ये आपकी पार्ट नंबर टू है, ओके। यानी कि पार्ट नंबर वन आपको ऑलरेडी दिया जा चुका है। तो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को देखने से पहले आप पार्ट नंबर वन की वीडियो जरूर देख लें। क्यों? क्योंकि आज हम लोग सिर्फ आगे के न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने वाले हैं जो पिछली वीडियोस में हम लोगों ने किए थे। क्योंकि पिछली वीडियोस में यानी कि पार्ट नंबर वन में हमने आपको फार्मूले और यूनिट से रिलेटेड सारी बातें मैंने समझा दी हुई हैं। तो अगर आपने पार्ट नंबर वन नहीं देखी है तो ये वीडियो आपको दिक्कत कर सकता है, ओके। तो सजेशन मानिए, पहले पार्ट नंबर वन की वीडियोज़ देखिए और ना सिर्फ देखिए, जितने भी फार्मूले आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे फार्मूले मैंने आपको क्या किए हैं, समझाए हुए हैं और साथ साथ इनकी यूनिट्स भी यहाँ पर क्या है, लिखी हुई हैं, ओके। इनकी यूनिट्स भी यहाँ लिखी हैं और फार्मूले भी लिखे हैं, मैंने आपको समझाया हुआ। तो अगर आप पार्ट नंबर वन की वीडियोस देख लेंगे तो सम्स लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। पिछली वीडियोस में अगर आपको याद आ रहा होगा, ये वाला सम्स हम लोगों ने किया था, यानी कि हम लोगों ने कई सम्स सॉल्व किए थे, ओके। आज हमें आगे के सम्स क्या करने हैं, सॉल्व करने हैं, ओके। तो यहाँ तक के सम्स हम लोगों ने क्या कर रखे हैं, सॉल्व कर रखे हैं। तो अब आप लोगों को थोड़ा और परफेक्ट बनाने के लिए मैं कुछ क्वेश्चंस और कराने जा रहा हूँ, ताकि पिछले वीडियोस के जितनी भी सारी चीज़ें, जितने भी फार्मूले थे, जितने भी यूनिट्स थी, थोड़े और परफेक्ट हो जाएँ, ओके। तब हम Electrochemistry का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करना शुरू करेंगे। तो यह आपका पार्ट नंबर टू है, इससे पहले पार्ट नंबर वन दिया जा चुका है, जैसा कि मैंने मैं आपको मैंने पहले बता दिया। तो अगर आप देख लोगे उसको तो ज़्यादा समझ में आएगा, ओके। तो चलिए आज हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करना शुरू करते हैं, ओके। क्वेश्चन यहाँ से शुरू होता है। क्वेश्चन क्या है चेक करिएगा। क्वेश्चन क्या दिया हुआ, अब पोटेंशियल डिफरेंस चेक करिएगा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ओके। प्यारा क्वेश्चन कैसे है अभी पता चलेगा। अब पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ ट्वेंटी वोल्ट दिया हुआ, क्या दिया है, ट्वेंटी वोल्ट दिया हुआ, apply to the ends of a coulomb of zero point one mole A G N O three solution four centimetre in diameter and twelve centimetre in length, give a current zero point two zero ampere. Calculate करना है कंडक्टिविटी और क्या करना है, molar conductivity ऑफ सॉल्यूशन क्या करना है आपको, सॉल्व करना है, ओके। अब आइए क्वेश्चंस को पहले सॉल्व करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले क्वेश्चन में क्या क्या दिया है पहले उसको लिख लेते हैं। क्या दिया है, ट्वेंटी we दिया है, यानी कि यह क्या दिया, बोल्ट दिया हुआ, यानी कि वी हो जाएगा, ओके। उसके बाद क्वेश्चन में क्या दिया हुआ, अगर आप देखें तो यहाँ पर दिया हुआ, अगर आप देखें तो क्या दिया है, ज़ीरो पॉइंट टू जीरो एम्पियर दिया हुआ, यानी कि आई दिया हुआ, यानी कि वी दिया है और आई दिया हुआ। कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन कितना दिया है, ज़ीरो पॉइंट वन दिया हुआ। डायमीटर क्या दिया हुआ, जरा चेक कर लीजिए, डायमीटर कितना दिया हुआ, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, डायमीटर कितना दिया हुआ, डायमीटर इसका दिया हुआ कितना, फोर सेंटीमीटर दिया हुआ। अच्छा, डायमीटर कितना दिया, फोर सेंटीमीटर दिया है। तो अब आप क्या करोगे, तो क्या होता है, two R is equal to क्या होता है, डायमीटर। यानी कि अब आपको क्या निकालना है, रेडियस निकाल लेना। तो रेडियस निकालने के लिए आप क्या करोगे, two R is equal to four काट दोगे तो क्या हो जाएगा, आर की वैल्यू निकल जाएगी। अच्छा, आर की वैल्यू निकलने के बाद क्या होगा, आप ए की वैल्यू निकाल लोगे। किसकी वैल्यू निकालोगे, ए की निकालोगे। ए क्या है आपको पिछली वीडियो में बताया जा चुका है। Okay, pi R square, A की वैल्यू क्या है, पाई आर स्क्वायर होता है, और पाई की वैल्यू क्या होती है, twenty two upon seven into R की वैल्यू कितनी है, टू है, और आर पे स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर हो जाएगा। ए की वैल्यू जो आएगी सॉल्व करने के बाद twelve point five seven centimetre square आएगा। क्या आएगा, twelve point five seven centimetre square आएगा। ओके, अब चेक करिएगा, अब ढेर सारे क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं। पहला क्या दिया हुआ, फाइंड आपने क्या करना है, कंडक्टिविटी फाइंड करना है, और दूसरा क्या फाइंड करना है, मोलर कंडक्टिविटी आपको क्या करना है, फाइंड करना। ओके, चेक करिए। अब आगे के सोल्यूशन देखिएगा जरा, क्या दिया हुआ है यहाँ, के कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, K is equal to G into L upon A होता है। क्या होता है, एल अपॉन ए। जी क्या है, conductance है। जी क्या है, conductance है। अब आप देखो conductance की वैल्यू फार्मूले में नहीं दी है, conductance की वैल्यू फार्मूले में नहीं दी है। आपको मैं बता दूं conductance is equal to क्या होता है, यानी कि G is equal to one upon R होता है। क्या होता है, वन अपॉन आर होता है। तो अगर देखिए तो आर की वैल्यू भी नहीं दी है, आर की वैल्यू भी नहीं दी है। देखिए केमिस्ट्री के सम्स की यही खास बात होती है कि यहाँ क्या करना होता है, फार्मूला बनाना पड़ता है वैल्यू पुट करने के लिए। ओके, तो जी की वैल्यू नहीं दी है तो जी के लिए आप यहाँ आए। अब यहाँ जी की वैल्यू निकालने के लिए वन अपॉन आर किया, आर की वैल्यू भी नहीं दिया है तो अब आप यहाँ जाएंगे, यहाँ जाएंगे क्या होगा, आर इज इक्वल टू क्या होता है, वी अपॉन आई होता है। क्या होता है, वी अपॉन आई होता है। ओके, अब वी की वैल्यू वहाँ पर दी हुई है और आई की वैल्यू दी हुई है, तो वी की वैल्यू क्या थी ट्वेंटी और आई की वैल्यू क्या थी जीरो पॉइंट टू जीरो था। डेसिमल हटाने के लिए मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, आर की वैल्यू कितनी आ गई, हंड्रेड ओम आ गई। क्या आ गई, हंड्रेड ओम आ गई। अब आर की वैल्यू मैंने जी में रख दिया तो G is equal to one upon hundred हो गया। अब जी की वैल्यू मैंने यहाँ रख दिया, अब आप चेक कर सकते हैं तो जी की वैल्यू हमने क्या रख दिया, वन अपॉन हंड्रेड कर दिया, इंटू एल की वैल्यू कितनी दी है, ट्वेल्व दी हुई है, और ए की वैल्यू कितनी आई थी, ए की वैल्यू कितनी आई थी अगर आप देखें कितनी आई थी, ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव आई थी, फाइव सेवन आई थी। तो अब इसको आप क्या करोगे, काट दोगे। काटने के बाद जो जी के की वैल्यू आ जाएगी, के की वैल्यू क्या आ जाएगी, कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या आ जाएगी, आप देखें कितनी हो जाएगी, nine point five five into ten to power minus three siemens centimetre inverse हो जाएगी। आगे कि नहीं आ गया। मोलर कंडक्टिविटी निकालना है, molar conductivity निकालने के लिए क्या करेंगे, चेक करिएगा। मोलर कंडक्टिविटी का जो फार्मूला होता है क्या होता है, मोलर कंडक्टिविटी को रिप्रेजेंट किया जाता है लेमडा एम से। Molar conductivity K into thousand upon C होता है। अब देखिए के की वैल्यू अभी अभी आपने क्या क्या किया है, निकाला हुआ, फाइंड किया हुआ। तो अब आप क्या कर सकते हैं, nine point five five into ten power minus three upon क्या कर सकते हैं, जीरो पॉइंट वन कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर देखिए एक जीरो कम लगाया है मैंने, तो एक जीरो और बढ़ा दिया मैंने, और इसको सॉल्व करने के बाद आपका कितना हो जाएगा, ninety five point five siemens centimetre square mole inverse हो जाएगा। ओके, आप इसको लगाइएगा, कॉपी पे नोट डाउन करते जाइएगा, बोर्ड एग्जाम आ रहा है, प्रैक्टिस करके जाएंगे, इसी तरह के सम्स आपको एग्जाम में मिल जाएंगे। वैल्यू चेंज रहेगी, बाकी तरीका क्या रहेगा, सेम रहेगा। ओके, तो उसमें आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है। मैं कह रहा हूँ ना कि आप जितने भी फार्मूले मैंने लिखे हैं उसको एक पेज पर क्या कर लीजिए, लिख लीजिए, और इससे रिलेटेड कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन आप क्या कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। उसके बाद एग्जाम में कितना भी डिफिकल्ट क्वेश्चन दिया जाएगा आप आसानी से करके आ जाओगे, बशर्ते आप ईमानदारी से प्रैक्टिस करके जाए तो। ओके, तो इसको सिर्फ देख के छोड़िएगा नहीं, मैंने पहले बताया फर्स्ट वीडियो में सारे इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको दिए हुए हैं कि नोट डाउन करना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो अगर आप नोट डाउन कर रहे होंगे तो आपको मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम आने वाले दिनों में होगी। ओके, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ, which of the following solution has larger molar conductivity of an electrolyte. Okay, दो सोल्यूशन दिया है, वन एंड टू दिया हुआ। ओके, अब कह रहा है इनमें कौन सा सोल्यूशन, ए और वन एंड टू में कौन सा सोल्यूशन है जिसकी मोलर कंडक्टिविटी क्या है, लार्जर है। ओके, तो मोलर कंडक्टिविटी लार्जर है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले इसे सॉल्व करना पड़ेगा। पहले इसे क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा। तो जब इसे आप सॉल्व करोगे तभी तो पता चलेगा। तो आइए सॉल्व करते हैं। क्या दिया हुआ, तो देखिए पहला मैंने यहाँ लिखा हुआ, दूसरा मैंने यहाँ लिखा हुआ। पहले का कंसंट्रेशन कितना है, zero point zero eight mole litre inverse है। दूसरे का कंसंट्रेशन कितना है, zero point one, zero point one mole litre inverse है। पहले में के की वैल्यू कितनी दी है, zero point two into ten power minus two दिया हुआ। अच्छा, दूसरे वाले में क्या दिया हुआ, इस पे, अ, रजिस्टिविटी दिया हुआ। क्या दिया हुआ, रजिस्टिविटी दिया हुआ। तो अब कितना दिया हुआ, यहाँ के दिया है और यहाँ रो दिया हुआ। पी को, इसको क्या बोलते हैं, रो बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रो बोलते हैं। याद रखिएगा, फर्स्ट वीडियो जा करके आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा रो। ठीक है, रो क्या होता है, के इज इक्वल टू क्या होता है, वन अपॉन रो होता है। के इज इक्वल टू क्या होता है, वन अपॉन रो होता है। यानी कि यहाँ के की वैल्यू नहीं दी है। निकालना क्या है, मोलर कंडक्टिविटी निकालना है। ओके, तो अब देखिए फार्मूला रखोगे, यहाँ पर फार्मूला रखोगे तो क्या हो जाएगा, लेमडा यानी कि लेमडा एम, यानी कि मोलर कंडक्टिविटी इज इक्वल क्या हो जाएगा, K into ten, K into thousand हो जाएगा, अपॉन सी हो जाएगा। और यहाँ भी क्या हो जाएगा, वही फार्मूला लग जाएगा। अच्छा, यहाँ पर के की वैल्यू डायरेक्ट दी हुई है तो आपने सारी वैल्यू क्या कर दिया, रख दिया। और रखने के बाद क्या हो गया, two fifty siemens centimetre square mole inverse आ गया। और यहाँ पर देखिए अगर आप चेक करें तो यहाँ पर के की वैल्यू नहीं दी हुई है, यहाँ पर, यहाँ पर के की वैल्यू नहीं दी हुई है। तो के की वैल्यू आपको क्या करनी पड़ेगी, निकालनी पड़ेगी। तो के की वैल्यू आपको निकालने के लिए फार्मूला मैंने बता दिया, K is equal to one upon rho होता है। तो K is equal to one upon, अब रो की जगह पे क्या आ जाएगा, रो की जगह पे आ जाएगा फिफ्टी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फिफ्टी। ओके, अब के की वैल्यू यहाँ क्या रखोगे, वन अपॉन फिफ्टी, जैसा कि यहाँ रखा गया है। Okay, one upon fifty into thousand into ten, कहाँ से आया, इसका कंसंट्रेशन क्या था, कंसंट्रेशन का डेसिमल हटाने के लिए क्या कर दिया गया, टेन से मल्टीप्लाई कर दिया गया। अब देखिए यहाँ पर क्या हो गया, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, इसकी वैल्यू आ गई two hundred siemens centimetre, centimetre square mole inverse आ गया। अब आप देख सकते हैं इसका कितना आया था, टू फिफ्टी आया था, इसका कितना आया था, हंड्रेड आया था। तो आप कह सकते हैं कि solution has, solution, solution one बोल सकते हैं, solution one has larger molar conductivity. Okay, यह फर्स्ट वाला था, ये सेकंड वाला था। तो solution one has, solution one has larger conductivity. Okay, molar conductivity याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ, ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ, the resistance of zero point five N solution of an electrolyte in conductivity cell was found to be twenty five ohm. Calculate the equivalent conductivity of solution if the electrodes in the cell are 1.6 centimeter Apart and have an area कितना 3.2 सेंटीमीटर। क्वेश्चन आईआईटी में आया हुआ, जरा चेक करते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। कंसंट्रेशन अगर आप देखें, कंसंट्रेशन सोल्यूशन का कितना दिया हुआ, 0.5 दिया हुआ। मो, रो, resistance कितना दिया हुआ, resistance मतलब आर कितना दिया हुआ, 25 दिया हुआ। क्या निकालना है, मोलर कंडक्टिविटी निकालना है। देखिए तो सिंपल सा सोल्यूशन है। अच्छा, यहाँ पर एल की वैल्यू क्या दी हुई है, एल की वैल्यू अगर आप देखें तो कितनी दी है, एल की वैल्यू दी है one point one point six दिया हुआ सेंटीमीटर, और ए की वैल्यू दी हुई है। तो अब सम से लग गया, समझिए। देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ, सी की वैल्यू ऑलरेडी दिया है, आर की वैल्यू ऑलरेडी दिया है, यह निकालना है। L upon L is equal to क्या दिया, वन अपॉन सिक्स सेंटीमीटर दिया, ए इज इक्वल टू क्या दिया, three point two centimetre square दिया हुआ। क्या निकालना है, मोलर कंडक्टिविटी निकालना है। तो molar conductivity is equal to क्या होता है, K into ten, K into thousand upon C होता है। अब के की वैल्यू नहीं पता है हमें, के की वैल्यू नहीं पता, तो के की वैल्यू पता करने के लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ किसको, के को सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखिए के इज इक्वल टू क्या होता है, K is equal to G into L upon A होता है। अब भाई साहब जी की वैल्यू हमको और नहीं पता है, तो जी की वैल्यू निकालने के लिए हम यहाँ गए वन अपॉन आर। अब वन अपॉन आर, आर की वैल्यू पहले से दी है, कितनी दी हुई है, आर की वैल्यू दी है ट्वेंटी फाइव, तो जी इज इक्वल टू क्या हो गया, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव हो गया। बाकी इसको जब सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, के की वैल्यू क्या आ गया, वन अपॉन फिफ्टी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, वन अपॉन फिफ्टी आ जाएगा। तो जब आप इसे सॉल्व करोगे, अब के की वैल्यू रखने के बाद क्या आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा। तो मोलर कंडक्टिविटी है तो क्या हो जाएगा, forty siemens centimetre square mole inverse हो जाएगा। ओके, देखिए आंसर सारे फटाफट निकलते चले जाएंगे, आप चेक तो करिए अपने आप को पहले। अब आपको समझ में आना शुरू हो गया। यहाँ दिया हुआ molar conductance, molar conductance आप 1.5 मोल, ओके, यानी कि कंसंट्रेशन कितना दिया हुआ, इतना दिया हुआ। Solution of electrolyte is found to be this, okay, this. उसके बाद कह रहा है कि what would be the specific conductance, specific conductance, specific conductivity बोला जाए या कंडक्टिविटी बोला जाए, both are the same thing. Conductivity मतलब के होता है और specific conductivity मतलब भी क्या होता है, के होता है, तो कंफ्यूज मत करिएगा। कंडक्टिविटी बोला जाए तब भी के, specific conductivity बोला जाए तब भी के। अच्छा, इसको के नहीं बोला जाता, इसको बोला जाता है कापा बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कापा बोला जाता है। भूलेंगे तो नहीं, के को क्या बोला जाता है, कापा बोला जाता है। ओके, अब इस क्वेश्चन को लगाना, तो चलिए मैं आपको हेल्प कर देता हूँ। क्या दिया हुआ, एम की वैल्यू कितनी दी है, वन पॉइंट फाइव मोल इनवर्स दिया हुआ, और मोलर कंडक्टिविटी कितना दिया, इतना दिया हुआ। इसको क्या करना है, निकालना है। ओके, तो फार्मूला आपको पहले से पता है, फार्मूला आपको बता दिया गया। तो मुझे लगता है कि अब आप इसको खुद क्या कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए आंसर इतना आ रहा है, कितना आ रहा है, twenty point eight four into ten to power three siemens mole inverse आएगा। ओके, तो आप इसे क्या करिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा। ओके, तो उम्मीद करते हैं अब आपको वीडियो समझ में अच्छी तरह से आ गई होगी। पार्ट नंबर वन नहीं देखा तो प्लीज़ देखिएगा, जितना भी पढ़ाया जा रहा है सारे नोट्स अच्छे से बना लीजिए, मज़ा बहुत आएगा। ओके, तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छे अच्छे कमेंट लिखिए ताकि मैं मोटिवेट हो सकूँ। ओके, और इसी तरह से आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूँ। और हाँ, अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक नहीं किया तो लाइक करें, और हाँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि जैसे आप पढ़ पा रहे हैं वह भी लोग पढ़ पाए। ओके, चलिए थैंक यू सो मच। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।